असलाम अलेकुम रहमतुल्ला है बरकातो हूँ कैसे हैं आप चलिए हम लोग पावर पॉइंट से रिलिटेट एक नए ट्रिप्स के बारे में हम लोग जान लेते हैं उससे पहले हम आपको एक्जैंपल देखा देते हैं वो किस तरह से होता है देखिए यहां पर हमने कई यह इसको सेलेट किया है और मौोँस क्लिक या आटो को सेय्ट कर सकते हैं आवर पॉइंट 2010 में में आप इसको लगा सकते हैं वो ऐसार आप क्या,। आपका कॉनसप्ड क्लियर होना चाहिए कि आप क्या स्लाइट करवाने चाह उसके लिए कोई वीडियो एडिटिंग सॉफ्ट्वेर का जरुरुत नहीं पड़ेगा तो चलिए कैसे हुआ देख लेते हैं कि अगर कि अगर करते हैं तो चलिए हम लोग रहन में जाते हैं पावरपॉंड लिखते हैं इस्टार्ट करते हैं यहां से आप सेलेट करके इसको डेल कर लीजिए और डिजाइन में जाकर इसका बैक्कराउंड को ब्लैक कर लीजिए या जो आपको पसंद हो वो कर लीजिए अब चलते हैं होम के पास में ही इंसर्ट का एक बटन है उसी के नीचे में देखिए पिक्चर का ऑप्सन है यहां से आप जाईए और आप अपना डिजाइड पिक्चर को सेलेट कर लीजिए जैसे हम यहां से अपना थम्सलेल सेलेट करना चाह रहे हैं तो यहां से हम कुछ थम्सलेल उठा लेते हैं ठीक है एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आट, नो, दस दस थम्सलेल उठाया एक साथ और इसको इंसर्ट में क्लिक किया यह at a time आपके सामने आगिया है ठीक है अब इसको बढ़ा करना है, छोटा करना है, आप कर लीजिए चलिए हम थोड़ा सा बढ़ा लेते हैं और यहीं पे देखिए, जैसे यह picture पूरा all selected है यहीं पे आपको picture का option आजाता है यहां पे आप picture का कोई भी option ले सकते हैं ठीक है चलिए हम लोग एक ठोब picture का option ले लिया और यहां से देखिए यहां corner में alignment है, alignment में जाईए जाने के बाद इसको center कर लीजिए अगर जो इधर इधर होगा वो center हो जाएगा अच्छा इसके बत अगर अगर आप चाह रहे हैं कि इसमें कोई 3D effect डालना तो आप 3D effect भी डाल सकते हैं या border भी डाल सकते हैं तो चलिए हम लोग यहां कोई 3D effect डाल देते हैं यहां से यह वाला यह वाला जो आपको समझ माह है वो डाल दीजिए हम actually आप अपने इसमें से डाल सकते हैं हम इसको फिलाल कुछ नहीं रखते हैं ठीक है हम इसको कुछ नहीं रखते हैं इसको छोड़ देते हैं यहां से glow कुछ भी करने का बाद यह सच जाएगा पूरी तरह से ठीक है अब इसके उपर हमको animation डालना है यहां देखिए animation को option है यहां से आप कुछ भी animation select कर लिजिए हम यहां से select करते हैं fade ठीक है सब के उपर fade apply हो गया अब यहां से आप animation pan को activate कर लिए ताकि आपका जितना भी यहां animated pan में आ जाए at a time अब इसको work कर सकते हैं drop down menu में यहां जाने के बाद देखिए effect option है यहां पर आप click किजिए और यहां से don't dim है इसको कर दीजिए height on next mouse click जैसे आप एक click करते हैं तो एक picture जो है वह hide हो जाएगा यहां पर टाइमिंग बगर है में कुछ set करने के जरुवत नहीं है आपके mouse की click को पर ही काम करेगा सब ठीक है अब यहां से ok कर लिए start with previous कर लिए ठीक है यहां से play करके देखिए ठीक है अब इसको हम full screen में लाते हैं देखिए यह auto play हो रहा है अगर आप चाहते हैं कि इसको mouse click करना है या कोई time set करना चाहते है तो यहां से आप time भी set कर सकते हैं या start with previous या यहां से जाके आप after previous यहां on mouse click कर दीजिए और यहां से okay किजिए अब यह वाला जब तक आप click नहीं करिएगा तब तक चले है चले हमनों click करते हैं एक दो तीन चार पांच छे साथ आट नो दस बहुत ही सिंपल था बहुत आसानी से आपका फुल स्क्रीन में आप अप अपना रन कर सकते हैं उसके बाद जो demonstration देना है आप दे सकते तो यह बहुत easy process था इसके इलाबह भी आप पावरपॉंट में वीडियो बगरा बना सकते हैं इंट्रो वीडियो और इंट्रो वीडियो बना सकते हैं जो हमने बना के इससे पहले दिखाया था आप लोग को लिंक में क्लिक करके यह वीडियो वाला option में जाकर यहां पर बहुत सारा हमारा वीडियो है वहां पर आप पावरपॉंट वाला प्लेस्टी लिस्ट में जाकर आप दे सकते हैं यहां पर यह देखिए How to create वीडियो How to create your इंट इंट्रो वीडियो इन पावरपॉंट तो आपको वीडियो कैसा लगा लाइक किजिए शेयर किजिए और सबस्क्राइब करना मत भूलिए ठीक है आज के लिए इतना ही अलाहाफ़